Dear students, a very good morning. आज हम पढ़ेंगे types of leaf, that is simple leaf and compound leaf. But इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ बेल आइकन पर क्लिक करके अभी सब्सक्राइब करिए और अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी डाउट हो तो उसे हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। एंड येस, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए सो प्लीज़ लाइक इट और उसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए। So let's begin.
Kinds of leaves. तो कितनी तरह की पत्तियां होती हैं? दो तरह की होती हैं, simple leaf and compound leaf. Simple leaf, it has a single continuous blade. अब आप जैसे ये लीफ है, ये लीफ है, ब्लेड क्या होता है? वही लीफ ब्लेड, लैमिना, मतलब कि सिंपल लीफ का जो सरफेस होता है वो पूरा प्लेन होता है, उसमें कहीं पर भी कोई कट्स नहीं होते हैं। देखिए आप देख रहे हैं ये ये सिंपल लीफ है, इसका ये जो पूरा लैमिना है, पूरा ब्लेड है, लीफ ब्लेड, पूरा जो सरफेस है ये क्या है? प्लेन है। लेकिन COMPOUND LEAF में क्या होता है? It is divided into two और मोर पार्ट्स। ये देखिए डायग्राम में, इसमें हमारी जो लीफ होती है ये छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। देखिए इस पूरे को हम लोग COMPOUND LEAF कहेंगे। ये हमारी लीफ का जो ब्लेड है इसमें कट्स हो जाते हैं, इसकी वजह से ये छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है और इन छोटे-छोटे कट्स को हम लोग क्या कहते हैं? लीफलेट्स कहते हैं। और इस पूरी लीफ को हम क्या कहेंगे? COMPOUND LEAF कहेंगे। Okay, so there are cuts in the compound leaf which reach to midrib. Cuts होते हैं हमारी COMPOUND LEAF में जो कहाँ तक ही होते हैं? मिडरिब तक ही होते हैं, बस मिडरिब नहीं कट होती है और जो पूरा बीच का सरफेस है लीफ का वो कट हो जाता है। These cuts are called leaflets. तो हम इस पूरे को कहेंगे COMPOUND LEAF जो कि छोटी-छोटी लीफलेट्स में कट हो जाती है। लेकिन SIMPLE LEAF जो होती है उसमें कहीं पर कोई भी कट नहीं होता है, वो पूरी कंटिन्यूअस प्लेन होती है। SIMPLE LEAF किन प्लांट्स की होती है? जैसे कि मैंगो प्लांट है, पपाया प्लांट है, इन प्लांट्स में की जो लीव्स होती हैं वो कैसी होती हैं? सिंपल होती हैं। और COMPOUND LEAF के एग्जाम्पल्स हैं नीम, रोज़ एटसेट्रा।